स्वागत है आप सभी का मेरे इस channel the divine power double one double one में। जो नए सब्सक्राइबर जुड़े हैं हमारी इस प्यारी सी सोल फैमिली के साथ, उन सभी का तहे दिल से welcome है इस चैनल पे। Thank you thank you thank you so much इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और मेरी इस प्यारी सी सोल फैमिली का हिस्सा बनने के लिए। एंड कॉन्ग्रेचुलेशन उनको जिनका रीयूनियन हुआ है। मैंने कल स्टोरी डाली थी, I hope आप सबने देखी होगी, तो नीचे ज़रूर कॉन्ग्रेचुलेशन उनको लिखिएगा। तो कॉन्ग्रेचुलेशन बोथ ऑफ यू। तो चलें आज हम चेक करेंगे कि आपके पर्सन की आज की अभी की इस समय की करंट एनर्जी आपको लेकर क्या है, वो क्या सोचते हैं, क्या चलता है उनके दिल और दिमाग में, क्या वो आपको मिस करते हैं। अगर आपका ध्यान उनकी तरफ बार बार जा रहा है तो चेक करते हैं कि क्या उनका ध्यान भी आपकी तरफ जाता है। रीडिंग जर्नल है थी था पर आपने ध्यान नहीं देना है। वीडियो के साथ आपको एंड तक बने रहने के लिए आपने प्लेबैक स्पीड को थोड़ा सा बढ़ाना है, लेकिन वीडियो को एंड तक देखना है, शेयर ज़रूर करना है। नए आए हो इस चैनल पे एंड मेरे साथ एक कनेक्शन फील कर रहे हो तो इस चैनल को आपने करना है सब्सक्राइब और बन जाना है मेरी इस प्यारी सी सोल फैमिली का हिस्सा। तो चलें स्टार्ट करते हैं। तो अपने पर्सन की पिक्चर को निकाल लीजिए, ठीक है। देखिए उनको बड़े प्यार से और बुलाइए उनको अपनी तरफ। तो देखते हैं कि यूनिवर्स हमें क्या बताते हैं। यूनिवर्स इस समय मेरे व्यूअर्स जिस भी पर्सन के बारे में सोचते हुए ये रीडिंग देख रहे हैं तो बताइए उनकी अभी इस वक्त की करंट एनर्जी क्या है, क्या चल रहा है उनके दिल और दिमाग में। तो देख लेते हैं कि क्या आता है। हम्म, काफ़ी सोचते हुए आपके पर्सन मुझे दिखाई दे रहे हैं। आपसे उम्र में छोटे हो सकते हैं, एक्शन लेने के बारे में आ, सोच रहे हैं, ट्रैवल कर रहे हैं। मेरे को ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन अभी कहीं ट्रैवल करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं एंड उस दौरान आपके बारे में सोच रहे हैं या आने वाले समय में आपकी तरफ ट्रैवल करके आएंगे। घर में बड़े हो सकते हैं, इनके ऊपर बहुत सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, आपको बहुत मिस कर रहे हैं, आप उनकी बहुत बड़ी ख्वाहिश हो एंड इस ख्वाहिश को वो पूरा करना चाहते हैं। इस समय आपके पर्सन आपको बहुत मिस कर रहे हैं एंड चाह रहे हैं कि कहीं ना कहीं से आपका कॉल मैसेज उनको रिसीव हो जाए, लेकिन गाइस आपने उनको बिल्कुल भी कॉल मैसेज नहीं करना है खुद से। उनकी कॉल आप लोगों को आने वाली है, इस एनर्जी को आपने क्लेम करना है। तो और देख लेते हैं कि यूनिवर्स क्या बताते हैं। टेन ऑफ पेंटिकल आया है। हो सकता है ये सबके साथ रेजोनेट नहीं करेगा। मेरे कुछ व्यूअर किसी मैरिड पर्सन के साथ डील कर रहे हैं एंड इस समय वो अपनी फैमिली के साथ तो हैं, लेकिन उनका ध्यान आपकी तरफ ही है। इस रिलेशन के ऊपर वर्क करना चाहते हैं। मे बी आपने इस रिलेशन पे बहुत वर्क किया है, जाने अनजाने आपको मैनिफेस्ट करते हुए नज़र आ रहे हैं। काफ़ी लड़ाई, काफ़ी इनके दिमाग में एक फ़ाइट सी चल रही है, दिल और दिमाग दोनों में एक जंग सी चलती हुई दिखाई दे रही है, काफ़ी फायरी एनर्जी है। एम्परर आए हैं तो आपके पर्सन में काफ़ी ईगो हो सकती है, काफ़ी स्टबर्न नेचर के हो सकते हैं। ब्यूटीफुल, ये आपकी एनर्जी आई है एम्परर और एम्प्रेस। ओके, कपल कार्ड आया है, आप दोनों ही इन दिनों एक दूसरे को बहुत मिस कर रहे हो। मे बी आप लोगों को बहुत से एंजल नंबर इस समय दिखाई देते होंगे। एंड व्हील ऑफ फॉर्चून आया है तो समय का पहिया बदलने वाला है। टू ऑफ कप आया है, आप लोग हो सकते हैं ट्विन फ्लेम की जर्नी में। एंड ऐसा भी लग रहा है कि आपके पर्सन, यहाँ पे भी कप्स की एनर्जी आई है, आपको लेकर बहुत प्यार फील कर रहे हैं। यहाँ मेरे को ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन इस समय कहीं ट्रैवल कर रहे हैं या कहीं ट्रैवल करने के बारे में सोच रहे हैं एंड आपकी तरफ आने के बारे में सोच रहे हैं। आपके पर्सन आपसे मिलना चाहते हैं एंड ऐसा भी लग रहा है कि अचानक से वो आपको आ, आपके सामने आके खड़े हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे मुझे एक्शंस बहुत तेज़ी से आपकी तरफ आता हुआ दिखाई दे रहा है। आने वाले समय में मेरे कुछ व्यूअर्स कहीं ट्रैवल करके जाने वाले हैं, मे बी कोई फंक्शन अटेंड करते हुए भी दिख रहे हो आप लोग। आपके पर्सन की अभी इस वक्त की करंट एनर्जी में इस तरह से दिख रहा है कि ये कोई बड़ा डिसीजन लेने वाले हैं। अब इन्होंने सोच लिया है कि ये आपको कमिटमेंट देकर ही रहेंगे, आपसे मिलना चाहते हैं एंड इस रिलेशन को लेकर कुछ डिस्कस करते हुए मुझे आपके पर्सन नज़र आ रहे हैं। काफ़ी प्यार फील कर रहे हैं क्योंकि हमारी आज की रीडिंग में बहुत सारे कप्स की एनर्जी आई है, तो बहुत प्यार यहाँ पे मुझे उनकी तरफ से दिख रहा है। काफ़ी मिस कर रहे हैं, चाहे आप दोनों फिज़िकली एक दूसरे से बहुत दूर हो, लेकिन मेंटली आप दोनों ही एक दूसरे के साथ एक कनेक्शन फील कर रहे हो। उनकी वाइब्रेशन कहीं ना कहीं आपको भी फील होती हुई मुझे नज़र आ रही है। एंड यहाँ पे ये भी नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन आपकी वाइब्रेशंस को फील कर रहे हैं एंड आपका होना, आपका ना होना भी होने के बराबर ही उनको दिख रहा है, क्योंकि वो समझ नहीं पा रहे हैं कि अगर वो आपसे मूव ऑन करना चाहते थे तो मूव ऑन क्यों नहीं कर पा रहे हैं। तो बार बार पास्ट की ओर देखते हुए नज़र आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा डेस्परेट हैं आपको लेकर एंड कहीं ना कहीं उनका मन है कि बस अब मुझे आ, उन्होंने अपने मन में, अपने दिमाग में ये बिठा लिया है कि मैंने डिसीजन ले लिया है, मुझे उसके पास जाना है, अपनी लाइफ उसके साथ ही जीनी है। वो आपको अपना लाइफ पार्टनर मानते हैं क्योंकि यहाँ पे कपल कार्ड आया है। एंड ऐसा भी हो सकता है आप अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए रीडिंग देख रहे हो एंड ऐसा भी लग रहा है कि आप ये जानना चाहते हो कि वो आपको लेकर क्या सोच रहे हैं, लेकिन सेकंड यहाँ पे ऐसा सेकंड, यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि मेरे कुछ व्यूअर्स आगे बढ़ गए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अपने पर्सन की फीलिंग्स को जानने के लिए हमेशा डेस्परेट रहते हैं। यहाँ पे ऐसे लग रहा है कि आपके पर्सन आपकी तरफ बहुत अट्रैक्शन फील कर रहे हैं, आपकी तरफ आने के लिए मजबूर किए जा रहे हैं, यूनिवर्स की तरफ से अपने आप को चाहकर भी नहीं रोक पा रहे हैं। बहुत जल्दी जो मुझे यहाँ पे उनकी आज की करंट एनर्जी फील हो रही है, तो उनकी एनर्जी में मुझे एक्शन दिखाई दे रहा है एंड आपकी तरफ अप्रोच करने के बारे में भी यहाँ मुझे नज़र आ रहा है। तो आपकी तरफ मुझे एक्शन आता हुआ दिखाई दे रहा है। एंड जब भी आपके पर्सन आपको अप्रोच करते हैं तो आपने ये नहीं करना है कि आप उस टाइम मुंह फुलाकर बैठ जाओ और अपनी सारी मेहनत पे पानी फेर दो। नो, जब वो आपकी तरफ आते हैं तो आपने प्यार से उनसे बात करनी है, रीज़न देखना है कि वो आपको क्या बताते हैं, अपनी सिचुएशन को देखना है, then फिर उनको आंसर करना है। तो आज हम लेंगे अपने प्यारे एंजल से गाइडेंस कि वो आपको क्या गाइड कर, करते हैं, क्या एडवाइस करते हैं। My dear beautiful angels, guide कर दीजिए मेरे व्यूवर्स इस समय जो ये रीडिंग देख रहे हैं उनको आप क्या गाइड करना चाहोगे, क्या बोलना चाहोगे, इस समय उनको क्या कुछ करने की ज़रूरत है। मैं कार्ड निकालने वाली हूँ तो देखते हैं कि कौन सा कार्ड आता है। ये आपके ऊपर निर्भर है कि आप किस तरह से रिएक्ट करते हो एंड ये सब कुछ तब होगा जब आप अपने अंदर एक चेंज लेके आओगे। It's up to you, आप सब, सब कुछ आपके ऊपर है। अगर आप नेगेटिव सोचोगे तो नेगेटिव ही आप रिसीव कर लोगे, अगर आप पॉजिटिव सोचोगे तो पॉजिटिव ही रिसीव कर लोगे। इस दौरान अगर आप कुछ सोच रहे थे तो उसका आंसर नो है। वन मोर कार्ड यूनिवर्स, आपकी सिचुएशन में इम्प्रूवमेंट आने वाली है, ठीक है, डेफिनेटली आपकी सिचुएशन में इम्प्रूवमेंट आने वाली है। तो एंजल्स आपको बोल रहे हैं कि आपको पॉजिटिव सोचना है एंड पॉजिटिव ही रिसीव करोगे अगर आप पॉजिटिव सोचते हो। बॉटम ऑफ द डेक देख लेते हैं। नो नीड टू वरी, आपको एंजल्स बोल रहे हैं कि आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस सिर्फ इतना है कि आपके ऊपर अब सब कुछ निर्भर है। अगर आप पॉजिटिव सोचोगे तो आपको पॉजिटिव ही रिसीव होगा, अगर आप नेगेटिव सोचोगे तो आपका रिलेशन नेगेटिविटी की तरफ ही जाता जाएगा, ठीक है। तो इस एनर्जी को आपने क्लेम करना है। New direction, yes, new direction का मतलब कि आपको, आ, मूव ऑन करना है, जो आपके अंदर सैड एनर्जी है ना उसको ख़त्म करना है, नेगेटिव एनर्जी को ख़त्म करना है एंड पॉजिटिविटी की ओर बढ़ना है, सेल्फ लव करना है। तो आज के लिए बस इतना ही। ये तो थी आपकी रीडिंग, आई होप आपको पसंद आई होगी। तो पसंद आई है तो जल्दी से आपने इसको क्लेम करते हुए लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है एंड अगर चा-, अचानक से आपको ये वीडियो मिली है, आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, मेरे साथ एक कनेक्शन फील कर रहे हो, तो पहली बार आए हो तो आपने इस चैनल को करना है सब्सक्राइब और बन जाना है मेरी इस प्यारी सी सोल फैमिली का हिस्सा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा, बहुत सारे प्यार के साथ। Bye, take care, love you all.